नमस्कार मेरे साथियों, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। दोस्तों, चींटियों का घर में आना सामान्य सी बात है। आप कहीं भी कोई झूठा भोजन या खाद्य पदार्थ छोड़ देंगे तो उसका सेवन करने के लिए चींटियां अपने आप चली आती हैं। लेकिन वही कई बार ऐसा होता है कि चींटियां घर की उन स्थानों पर दिखाई देती है जहां बेहद साफ सफाई होती है, और कई बार यह आपके पूजा घर में भी नजर आती है। तो दोस्तों, आखिर यह किन चीजों का संकेत देती हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, वैसे तो घर में चींटियों का निकलना आम बात है, इसलिए अक्सर हम इसे सामान्य घटना जानकर नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इन चींटियों से शुभ और अशुभ घटनाओं का भी पता चलता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर से चींटियों का निकलना न केवल आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में जानकारी देती है, बल्कि भविष्य में होने वाली नुकसान के बारे में भी जानकारी देती है। वैसे आपको बता दें कि सीलन वाले स्थान से भी चींटियां अक्सर निकलती हुई देखी जाती हैं। तो अब आइए जानते हैं चींटियों से मिलने वाले शुभ और अशुभ संकेत। तो दोस्तों, यह बात हम सब जानते हैं कि जहां साफ सफाई रहती है, थोड़ी सी भी गंदगी नहीं रहती, वहां भी चींटियां नजर आने लगती हैं। तो आइए जानते हैं ऐसा क्यों होता है और क्या इसके पीछे कोई संकेत होता है। घर में लाल चींटियों के संकेत। दोस्तों, यदि घर में अचानक लाल चींटियां दिखाई देने लगें तो समझिए कि आर्थिक विपत्ति आने वाली है, कहीं कोई घाटा होने वाला है, अचानक कोई ऐसी जरूरत आने वाली है जिसके कारण आपको कर्ज लेना पड़ सकता है। दोस्तों, चींटियों के माध्यम से शनि और आपके इष्ट देव इस प्रकार से आपको संकेत देते हैं कि आप अभी से संभल जाएं, स्थितियों पर नियंत्रण रखें और सतर्क रहें। अब चलिए जानते हैं घर में से लाल चींटियों के भागने का उपाय। दोस्तों, ज्यादातर लोग जानते हैं कि लाल चींटियां काफी नुकसानदायक होती है और वह कर्ज का संकेत देती है, इसलिए लोग लाल चींटी को देखते ही मार देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक धार्मिक व्यक्ति हैं और अपने इष्ट पर आस्था रखते हैं तो आपको उनका संकेत लेकर आने वाली चींटियों को मरना नहीं चाहिए, बल्कि उन्हें भगाने के लिए नींबू, तेजपत्ता, काली मिर्च या लौंग उस स्थान पर रखें जहां पर चींटियां आ रही हैं, क्योंकि इस उपाय से चींटियां समझ जाती हैं कि संकेत आपको मिल चुका है और वह वापस लौट जाती हैं। अब है काली चींटी का आना और उसके उपाय। दोस्तों, यदि आपके घर में काली चींटियां दिखाई देने लगे तो यह एक शुभ संकेत है और आपके जीवन में बहुत अच्छा बदलाव होने वाला है, अर्थात कोई ऐसा परिवर्तन जो आपके और आपके पूरे परिवार के लिए मंगलकारी होगा। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप काली चींटियों को ऐसे ही अनिश्चित काल तक लगातार आते ही रहने दें या फिर बुलाते रहे।
जब आपको स्पष्ट रूप से समझ आ जाए कि काले रंग की चींटियों का आगमन जीवन में बदलाव के लिए ही हो रहा है, तो उनके स्वागत में आटा डालना शुरू कर दें। ऐसा करने से आपके इष्ट देव को ये पता चल जाएगा कि आप तक संकेत पहुंच चुका है, तो फिर उसके बाद चींटियां अपने आप वापस लौट जाएगी। तो मेरे साथियों, ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखिएगा। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव।